मंत्रिमंडल के लिए कहीं कोई वो की स्थिति नहीं है, कहीं कोई जीत नहीं है। जो मंत्री परिषद है उसका भी विस्तार बहुत जल्द हो जाएगा। हम इस राज्य को विकास के नए आयाम की ओर ले जाने के लिए प्रतिबद्ध और कटिबद्ध होंगे। जो भी मंत्री बनेंगे वो राज्य के विकास में अपनी भूमिका, महती भूमिका अदा करने का काम करेंगे। जो हमने घोषणाएं की है उन घोषणाओं को हम धरातल पे उतारने का काम करेंगे।
झारखंड में विधानसभा चुनाव के परिणाम के बाद जो है इंडिया गठबंधन में कहीं ना कहीं उत्साह का माहौल है और खुशी जो है व्यक्त की जा रही है, क्योंकि बम्पर जीत हुई है। ये तो लाजमी है क्योंकि आ, कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन की जो आ, जिस तरह से वापसी हुई है 2024 में, ये परिणाम जो है कहीं ना कहीं 2025 में भी वो असर देखने को मिलेगा। हालांकि जिस तरह से ये बातें चल रही है कि अब जो है शपथ ग्रहण समारोह भी हो गया है, लेकिन मुख्यमंत्री hemant soren जो है अकेले ही शपथ ग्रहण में शामिल हुए थे, अन्य जो मंत्री हैं वहाँ पर शपथ ग्रहण नहीं लिए हैं। तो इसको लेकर जो है चर्चा का जो बाजार गर्म है, इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है कांग्रेस के महासचिव और प्रवक्ता राकेश सिन्हा जी। राकेश जी, इस मुद्दे को किस तरह से देखते हैं, जिस तरह से मुख्यमंत्री hemant soren ने शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुआ, उन्होंने ही शपथ लिया, लेकिन कोई भी उनके साथ मंत्री पद की शपथ नहीं लिए?
नहीं, देखिए, ये अभी कोई बहुत महत्वपूर्ण और बड़ा मुद्दा नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने शपथ लिया और जो मंत्री परिषद है उसका भी विस्तार बहुत जल्द हो जाएगा। माननीय मुख्यमंत्री जी का यह कार्यभार होता है कि मंत्री परिषद का विस्तार वो, वो करेंगे, तो हमें लगता है कि बहुत जल्द मंत्री परिषद का भी विस्तार हो जाएगा। अभी कोई वक्त ऐसा भी नहीं हुआ कि साल भर हो गया, छः महीना हो गया, इसलिए हम बेचैन हैं, चिंतित हैं। हमें बेचैन और चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। वक्त आने पर मंत्री परिषद का भी विस्तार हो जाएगा। जो भी मंत्री बनेंगे वो राज्य के विकास में अपनी भूमिका, महती भूमिका अदा करने का काम करेंगे।
अच्छा, चर्चा भी है कि कांग्रेस के जो विधायक है दिल्ली दौड़ लगा रहे हैं मंत्री पद को लेकर, तो क्या लगता है कि कांग्रेस से कितने विधायक जो है मंत्री बनेंगे, ऐसा कुछ चर्चा है या लिस्ट है आपके?
नहीं, देखिए, दिल्ली चूंकि हमारा शीर्ष नेतृत्व रहता है तो स्वाभाविक तौर पे तमाम विधायक जीते हुए विधायक हैं, जनता के समर्थन और आशीर्वाद और प्यार उन्हें मिला है, तो उस प्यार को हम अपने अभिभावक के पास जाकर के उसको समर्पित करने का काम करते हैं। इसी बाबत सारे विधायक शीर्ष नेतृत्व से अपनी मुलाकात करके, एक शिष्टाचार मुलाकात करके जो जीत है उस जीत को उन्होंने बांटने का काम किया है। मंत्रिमंडल के लिए कहीं कोई वो की स्थिति नहीं है, कहीं कोई जीत नहीं है। ये तमाम चीज़ें जो है आला कमान के संज्ञान में है और आला कमान बहुत जल्द इस पे मुहर लगाने का काम करेगा।
अच्छा, जयराम महतो के बारे में क्या कहेंगे? जयराम महतो जिस तरह से विधायक बन चुके हैं, एक चर्चा भी हो रही है लगातार कि कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन का वह हिस्सा बन सकते हैं, क्या लगता है?
नहीं, देखिए, स्वाभाविक तौर पे वो माननीय विधायक हैं, माननीय हैं, और जब वो विधायक बने हैं तो राज्य के विकास में वो भी अपनी महत्ता भूमिका को अदा करें। हमें लगता है कि हमारी शुभकामनाएं हैं उनको।
कांग्रेस में कोई ऐसी नाराज़गी तो नहीं है? मंत्री अभी शपथ ग्रहण में जिस तरह से नहीं हुआ, कोई नाराज़गी तो नहीं है?
कोई नाराज़गी नहीं है, आपको कहीं कोई नाराज़गी देखने को नहीं मिलेगी। सारा कुछ ऑल इज़ वेल है, पूरी महागठबंधन एकजुट है।
आने वाले दिन में सरकार का रूप किस तरह से दिखेगा?
बिल्कुल, हम इस राज्य को विकास के नए आयाम की ओर ले जाने के लिए प्रतिबद्ध और कटिबद्ध होंगे। जो हमने घोषणाएं की है उन घोषणाओं को हम धरातल पे उतारने का काम करेंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
ये देखिए, राकेश सिन्हा जी थे जो कांग्रेस के महासचिव है और प्रवक्ता भी है।
तो क्या आता है?
इन्होंने साफ तौर पर जो है ये कहा है कि जो सरकार की जो योजनाएं हैं वो आगे आने वाले दिन में धरातल पर दिखेगी।
अरे नहीं, दर्द मैया आता है।
हालांकि जिस तरह से मंत्री पद को लेकर जो है कांग्रेस के विधायक भी दिल्ली दौड़ लगा रहे हैं, तो देखने वाली बात हुई कि कितने विधायकों को कांग्रेस के कोटे से मंत्री बनाया जाता है।
अरे नहीं, जब पैर में दर्द है तो बोला कि दर्द मैया को आता है। हाँ।
तो रांची से GN BHARAT के लिए मैं मोहन कुमार।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।